सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर वन डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 8 की worksheet है, सब्जेक्ट है English. 8 जुलाई 2021 की worksheet है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे सभी बच्चे। लेसन है बच्चों आर्टिकल ए एन दी, इसका पार्ट वन पढ़ रहे हैं हम इस worksheet में। तो स्टार्ट करते हैं हम worksheet. Is a word that comes before a noun. एक आर्टिकल एक शब्द है जो कि नाउन से पहले आता है। जैसे यहाँ पर देखिए, बॉय से पहले द आ गया, A B an apple, apple से पहले एन आया है और बी से पहले ए आया है, ठीक है। How to use, इसका यूज़ कैसे करते हैं, यहाँ यूसेज दिए हुए हैं, यहाँ पर example. Used before word beginning with a consonant sound, को जो कॉन्सोनेंट साउंड होते हैं उनसे पहले क्या आता है, उनसे पहले यूज़ करते हैं हम किसको, ए को। जैसे a man, a lamp, a cat. Used before words that begin with a vowel sound, और जो वोवल साउंड्स होते हैं ए ई आई ओ यू, ठीक है, इनसे पहले और जो इनकी साउंड निकलती है उससे पहले एन का यूज़ होता है। ओके स्टूडेंट्स, अब आगे देखते हैं। A and N have the same meaning, दोनों का सेम अर्थ है, दोनों का मतलब एक ही होता है। A and N are indefinite article, ये इनडेफिनिट आर्टिकल है। The difference depend on the sound at the beginning of the next word, और जो डिफरेंस होता है वो डिपेंड करता है साउंड पर कि, अ, दोनों की जो अगला शब्द है उसकी शुरुआत पर साउंड कैसी निकल रही है। जैसे यहाँ पर कॉन्सोनेंट साउंड निकलती है, a book, a car, a dog, a frog, a lemon, a truck, और एन की sound an apple, an egg, an insect, an orange, an umbrella, an actor, ठीक है, अम्ब्रेला, ठीक है, इससे पहले भी हम एन लगाएंगे। Be careful, the sound of the letter is important, letter का साउंड इंपॉर्टेंट है। जैसे कि देखिए एच तो कॉन्सोनेंट है, ठीक है, ए हाउस, ठीक है, लेकिन आवर, यहाँ पर आवर की बात हो रही है तो आ, आ साउंड निकल रहा है आ का, तो ठीक है, the H at the beginning of the hour is silent, H का साउंड नहीं निकल रहा, वो साइलेंट है, आवर का निकल रहा है, ठीक है, इसलिए क्या होगा बच्चों, इसलिए यहाँ पर एन लगेगा। एन अंकल, इसमें भी आ का साउंड निकल रहा है इसलिए एन लगेगा। ऐसे ही यहाँ पर the U at the beginning of university sound like you, तो जहाँ पर साउंड्स को भी हमें देखना पड़ता है, साउंड्स के अकॉर्डिंग हमें ए एन का यूज़ करना है। कॉन्सोनेंट भी है, साउंड वोवल्स की निकल रही है तो हमें एन लगाना होगा। This rule applies to all words after a और एन, और ये रूल जो है सभी शब्दों पर अप्लाई होता है ए एन के बाद, ठीक है, इंक्लूडिंग एडजेक्टिव हो, एडवर्ब्स हो, कुछ भी हो। लाइक यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, A cold day, a very crazy person, an easy lesson, an interesting class. यहाँ पर a in front of consonants दिए हुए a chair, a school, a lion, a bed, a man, a woman. यहाँ पर एन दिया हुआ है in front of words, an elevator, an egg, an elephant, an oven, an ear, an avocado. अब यहाँ पर देखिए हमें फिलअप्स दिए हुए हैं, fill in the blanks with a और एन, तो हम यहाँ फिल कर देंगे। देयर इज ए, यहाँ पर आएगा a green English book, जी है कॉन्सोनेंट है तो ए आएगा। Book on the desk, desk पर एक हरी इंग्लिश की किताब है। She is reading an, यहाँ पर एन आएगा। ओल्ड कॉमिक, ओ क्या है, ओ वोवल है, इसलिए यहाँ पर एन आ जाएगा। शी वह पुरानी कॉमिक पढ़ रही है। They have got an idea, idea में आई क्या है, आई वोवल है, एन आ जाएगा। He is drinking a cup of coffee, C क्या है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए ए आएगा। वह कॉफ़ी का कप ले रही है, मतलब कॉफ़ी, एक कप कॉफ़ी पी रही है वो। The girl is a pilot, यहाँ पर पी कॉन्सोनेंट है, ए आ जाएगा। लड़की एक पायलट है। Delhi has an airport, Delhi में एक एयरपोर्ट है, यहाँ पर एन आ जाएगा क्योंकि ए क्या है, ए वोवल्स है। वोवल्स होते हैं बच्चों ए ई आई ओ यू, और इनकी जो साउंड निकलती है वहाँ पर भी हम एन का ही यूज़ करेंगे और इनसे पहले भी हम एन का यूज़ करेंगे। जैसे this is an expensive book, यहाँ पर ई है, ठीक है, एक्सपेंसिव आ गया तो एन का यूज़ होगा। ये एक महंगी किताब है। Look there is a bird flying, देखो वहाँ बर्ड उड़ रहा है, तो ए आ जाएगा, कॉन्सोनेंट है। My father is an honest person, मेरे पिता एक ईमानदार व्यक्ति हैं। अब देखिए एच तो कॉन्सोनेंट है लेकिन साउंड आ रही है किसकी, एच की साउंड नहीं आ रही, ऑनेस्ट ओ, ओ की साउंड आ रही है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। My friends likes to be an astronaut, astronaut से पहले एन आएगा, ठीक है, क्योंकि ये वोवल है ए। अब देखिए बी में क्या करना है आपको, बी में tick the correct answer and cross the wrong answer, जो सही है उन पर सही का टिक कर दीजिए, जो गलत है गलत का। My mother a honest women, मेरी माँ एक ऑनेस्ट महिला है, तो इसमें ए नहीं आएगा बच्चों, ऑनेस्ट ओ की साउंड है इसलिए ये गलत है, यहाँ हमने क्रॉस कर दिया। सेकंड में my mother is an honest women, ये बिल्कुल करेक्ट है, हमने यहाँ करेक्ट कर दिया क्योंकि एन आएगा, ठीक है। थर्ड है can you please bring me glass of water, bring me an glass of water, यहाँ एन नहीं आएगा, ए आएगा, इसलिए ये गलत है। नेक्स्ट है she is a dentist, वह एक डेंटिस्ट है, ये सही है। Please hand me a book, कृपया मुझे एक किताब दो, तो ये एक किताब हाथ में दो, तो ये ये सही है, ठीक है। Sonia will bring a small gift to Pooja's party. Sonia Pooja की पार्टी पर एक छोटा गिफ्ट लाएगी, तो ए आएगा, ये सही है। और यहाँ पर I read an interesting story yesterday, यहाँ पर आई है एन, इसलिए आएगा क्योंकि आई है, ठीक है, इंटरेस्टिंग में, तो मैंने कल एक इंटरेस्टिंग स्टोरी पढ़ी, तो एन आ जाएगा, सही है। I need a umbrella as it is raining, मुझे एक अम्ब्रेला की ज़रूरत है क्योंकि बारिश हो रही है। अब देखिए यहाँ अम्ब्रेला यू है, यहाँ पर एन आता बच्चों, ठीक है, यहाँ एन आना था, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी क्रॉस कर देंगे, ये गलत है, एन आता, आई नीड एन अम्ब्रेला। तो ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी video पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.